I give you my heart.
Hi everyone, मैं हूँ रिया और स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel fashion mantra with Riya में। सो आई होप मेरी पिछली क्लासेस आप सभी के लिए हेल्पफुल हो रही हो। सो, चलिए बिना किसी देरी के हमारे आज की इस क्लास को करते हैं स्टार्ट। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर हिट कर लीजिए ताकि मेरे आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशंस मिल सकें आपको और आप मेरा हर नया वीडियो देखें सबसे पहले। सो, आज की इस क्लास में हम लोग सीखने वाले हैं इनर वेयर बनाना, जो कि बहुत ही इजी होने वाला है आप सभी के लिए, क्योंकि मैं बहुत इजी वे में आप सभी को समझाने वाली हूँ। आप लोग जब इसे बनाएंगे तो कॉटन फैब्रिक पर बनाएंगे। मैं इसे एक्चुअली सैंटून फैब्रिक पर बना रही हूँ क्योंकि ये बनाना था मुझे और मेरे पास फैब्रिक भी पड़ा था सैंटून का। सो मैंने सोचा कि चलो इसको सैंटून फैब्रिक पर ही बना देती हूँ क्योंकि ये काम आ जाएगा। इनर वियर ऑलरेडी मुझे बनाना ही था, बट जब आप इसे बनाएंगे तो आप कोशिश करें कि आप कॉटन फैब्रिक पर बनाएं, क्योंकि कॉटन जो होता है जब हम सिलाई सीखते हैं तो कॉटन फैब्रिक पर हमारी जो सिलाई होती है वो बहुत ही बैलेंस में आती है, बहुत ही अच्छे से आती है। हाँ, अगर आप ऑलरेडी स्टिचिंग करते हैं और आपको बहुत अच्छे से नॉलेज है स्टिचिंग की और आपके हैंड मूवमेंट नहीं होते हैं, आपकी सिलाई टेढ़ी मेढ़ी तिरछी नहीं होती है, आपकी मशीन पर अच्छी कमांड है, तो आप जैसा भी फैब्रिक चाहें उससे बना सकते हैं। सो, यहाँ पर हमारी जो फैब्रिक है उसको मैंने फोर फोल्ड पर फोल्ड करके इसको इस तरह से पिन अप कर लिया है ताकि जो हमारा फैब्रिक है वो सिक्योर रहे, इधर उधर हिले ना। और इसके बाद हमने एक ऊपर से लाइन खींच दी है ताकि ये स्ट्रेट जो है हमें फैब्रिक मिल जाए। सो, यहाँ पर अब हमें मार्किंग करनी है हमारे शोल्डर्स की। जैसे कि हमारा शोल्डर्स जो है वो फोर्टीन इंचेस है, तो फोर्टीन का हाफ होगा हमारा सेवन इंच, ठीक है। अब इसमें से हमने थ्री इंच का ले लिया हमारा नेक और थ्री पॉइंट फाइव का मैं यहाँ पे अपना जो है शोल्डर रख रही हूँ। अब आप कहेंगे फोर एंड थ्री होता है सेवन, तो मैं थ्री एंड हाफ क्यों ले रही हूँ, क्योंकि हाँ मैं इसको स्लीवलेस बना रही हूँ और मुझे इतना चौड़ा जो है शोल्डर नहीं चाहिए, इतना ब्रॉड शोल्डर नहीं चाहिए। सो मैं इसको ओनली थ्री एंड हाफ कर रही हूँ। सो जब भी आप अपना शोल्डर ड्रॉ करेंगे तो अपने कस्टमर की डिमांड के अकॉर्डिंग या अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग पतला या ज़्यादा मोटा जैसा भी आप चाहते हैं वैसा रख सकते हैं। सो मैंने यहाँ पे नेक की डीपनेस ली है सिक्स इंचेस और जो हमारी नेक की डीपनेस है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गई। अब हमें यहाँ पर हमारा जो आर्म होल है वो यहाँ पे हमारा लेना है सेवन इंचेस और हाफ़ इंच का मैं शोल्डर डाउन करूँगी तो मैंने यहाँ पे सेवन एंड हाफ़ इंच लिया है। सो जो हमारा शोल्डर है वो आया सेवन इंच का। और ये जो भी मेज़रमेंट की ये सारी कैलकुलेशन है वो मैं आपको पैटर्न मेकिंग की क्लास में ऑलरेडी बहुत अच्छे से बहुत डिटेल में समझा चुकी हूँ। सो, और डिटेल में अगर आपको जानना है तो आप पैटर्न मेकिंग की क्लासेस के वीडियोस जो हैं वो चेक कर सकते हैं। यहाँ पर जो हमने जहाँ पे हमारा आर्म होल का मार्किंग ख़त्म होती है वहाँ पर हमने मार्किंग की है अपने चेस्ट यानी कि बस्ट पॉइंट की, जो कि हमने रखा है नाइन इंचेस का। और यहाँ से ऊपर से हमने फोर्टीन इंचेस की मार्किंग रखी है जो है हमारी वेस्ट के लिए। सो, सबकी हाइट के अकॉर्डिंग सबकी वेस्ट जो है अलग पॉइंट पे आती है। लाइक अगर आप फोर्टीन इंचेस का ब्लाउज़ पहन रहे हैं तो फोर्टीन इंच पे आपका जो एंड हो रहा है वो होगा आपका वेस्ट का कर्व। सो, यहाँ पर जो कर्व देना है वेस्ट का वो हम यहाँ पे फोर्टीन इंच का दे रहे हैं। अलग अलग कस्टमर का अलग अलग मेज़रमेंट होता है। सो, आप अपने कस्टमर के अकॉर्डिंग जो भी उसका वेस्ट पॉइंट आ रहा है उसकी वेस्ट लेंथ लेकर आप जो है रख सकते हैं अपने पास। सो, यहाँ पर अगर हमारी वेस्ट जो है उसका हम ले रहे हैं एट इंचेस। ये जो सारे मार्किंग पॉइंट्स ले रही हूँ मैं आफ्टर कैलकुलेशन कर रही हूँ। आफ्टर कैलकुलेशन मतलब जो भी इसमें अलाउंस ऐड होना है और जो कुछ भी इसमें माइनस प्लस होना है वो सब कुछ मैं क्या कर रही हूँ, अलाउंस लेने के साथ ही मैं इस पर सारे के सारे पॉइंट्स जो हैं वो ऐड कर रही हूँ। अब यहाँ पर हमारा आता है जहाँ पर हमें अपने कुर्ते की स्लिट रखनी है, यानी जो हमारी इनर वियर है उसकी स्लिट्स आप कितना इंच की देना चाहते हैं, बीस इंच पर देना चाहते हैं, इक्कीस इंच पे, बाईस इंच पे, वो भी आपके कस्टमर पर या आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितना देना है। और यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच का जो है पॉइंट मार्क करके इसको इस तरह से कर्व दिया है। अगर आप कर्विंग स्केल की हेल्प से जो है कर्व देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। सो ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो मैंने मार्क करके इस तरह से कर्व यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है। पैटर्न मेकिंग की जो क्लास वन है उसमें मैंने आपको पैटर्न बनाना और उसकी ड्राफ्टिंग करना और सारी कैलकुलेशन जो है वो बहुत डिटेल में समझाई है। और यहाँ पर आपको नेक जो है वो कट नहीं करना है क्योंकि आप यहाँ पे नेक लाइन बना रहे हैं। तो नेक लाइन की क्लास मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, बहुत ही डिटेल में नेक लाइन बनाना आपको समझा चुकी हूँ। सो नेक लाइन अगर आपको बनाना लास्ट वीडियो नहीं देखी है सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी नेक लाइन बनाने की भी और आपको जो है पैटर्न मेकिंग की क्लास का भी लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। सो, यहाँ पर हमने जो फाइनल लेंथ है हमारी कुर्ती की, यानी कि जो हम इनर वियर रख रहे हैं वो थोड़ा सा मेरी कुर्ती जो है वो लॉन्ग कुर्ती है, सो लॉन्ग इनर वियर ही बनाना है। सो बेसिकली आपको जितनी भी लेंथ रखनी है अपनी कुर्ती की या इनर वियर की, सो आप उसको रख के वन इंच का अलाउंस कपड़े को फोल्ड करने के लिए आप उसमें ऐड ऑन करके इस तरह से इसकी कटिंग कर लेंगे, जैसा कि मैंने यहाँ पर आपको करके दिखा दी। सो अब हम यहाँ पे जो हमारी और बची हुई कटिंग है उसको कंप्लीट कर लेते हैं। सबसे पहले हम कपड़े को सीधा काट कर उसकी जो है फिनिशिंग कर लेंगे और जो मैंने हाफ इंच डाउन गई थी, सो अब मैं उस हाफ इंच डाउन की भी कटिंग कर लूँगी और यहाँ पे थोड़ा सा पिन से सिक्योर कर लूँगी ताकि कपड़ा यहाँ वहाँ ना हो। जब भी आप कटिंग करते हैं तो आप कपड़े को मूवमेंट नहीं करेंगे। मैं आपको समझा रही हूँ इसीलिए आपको प्रॉपर देखे तो मैं थोड़ा सा मूवमेंट जो है वो कपड़ों में कर रही हूँ, बट आपको जब भी आप कपड़ा स्टिच करें आप अच्छे से फ़र्श पे रख कर उसको कट करें और मूवमेंट नहीं करें, क्योंकि मेरा सेटअप जो है वो ऊपर लगा हुआ है और आपको यहाँ पे समझाना है। सो मैं जो कुछ भी कर रही हूँ आप लोग को समझाने की वजह से इस तरह से जो है काम कर रही हूँ। अदरवाइज़ आप इसको प्रॉपर किसी हार्डवेयर पे रख कर ही कपड़े को कट करें और कपड़े को जो है जब भी कटिंग करें तो मूवमेंट जो है कपड़े में नहीं करनी है। सो चलिए अब हम बढ़ते हैं स्टिचिंग की ओर। सो नेकलाइन जैसा कि मैं आपको लास्ट क्लास में समझा चुकी हूँ नेकलाइन हमें किस तरह से बनानी है। सो हम इसको सीधा स्टार्ट करेंगे शोल्डर्स ज्वाइन करके। सो यहाँ पे क्या करना है आपको, जो आपके शोल्डर्स हैं उनको आपस में ज्वाइन कर लेना है। सो अभी मैंने एक साइड का शोल्डर ज्वाइन किया है और पिंस की हेल्प से इसको सिक्योर कर लेते हैं। तो इससे क्या होता है, कपड़ा यहाँ वहाँ नहीं खिसकता है और आपकी जो भी स्टिचिंग है वो बहुत ही अच्छे से हो जाती है। सो अब हमने यहाँ पर जो हमारे शोल्डर्स हैं दोनों को बहुत ही अच्छे से एक दूसरे के साथ अटैच कर दिया है, जोड़ दिया है एक दूसरे से, आप लोग देख सकते हैं। सो अब हम इसकी फिनिशिंग करेंगे, उसके बाद हम इसके शोल्डर्स पे वर्क करेंगे, यानी कि आर्म होल अपना फिनिश करेंगे। तो सबसे पहले जो मेरी जो हमारी इनर वियर है उसकी साइड स्लिट बनाकर उस पर जो है फिनिशिंग देंगे। सो इस तरह से वन इंच वन इंच का हम अलाउंस लेते हैं। जब भी हम कटिंग करते हैं उसमें ये अलाउंस जो है वो ऐड कर लेते हैं, जैसा कि मैंने आपको पैटर्न मेकिंग की क्लास में सिखाया है। सो इस तरह से आपको जो है फोल्ड कर लेना है इसकी एजेस को और फिर इस पर स्टिचिंग करनी है।
सो मैं यहाँ पे नीचे से ऊपर की ओर कर रही हूँ और आप चाहें तो आप इसको ऊपर से नीचे की ओर भी कर सकते हैं, आप जैसे भी कंफर्टेबल हों। सारी मार्किंग्स पहले हमें लगा लेनी है कि कितनी लंबाई हमें रखनी है, कितनी चौड़ाई हमें रखनी है, कहाँ तक हमें स्लिट ओपन करनी है। सारे पॉइंट्स को बहुत अच्छे से मार्क करने के बाद आप इस तरह से अपना जो है स्टिचिंग कर सकते हैं। हम इसके दोनों पैनल्स के राइट एंड लेफ़्ट पे इसी तरह से फिनिशिंग करेंगे और इसके बॉटम पे भी इसी तरह से फोल्डिंग करके जो है फिनिशिंग करेंगे। सो हमने अपने चारों तरफ की जो फिनिशिंग है वो कंप्लीट कर ली है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा आर्म होल है उसको फिनिश कर लेंगे। हम आर्म होल में भी हेमिंग करेंगे और नेक लाइन में भी हेमिंग करेंगे। सो इसीलिए वहाँ पर जो है वो मैं दोबारा से सिलाई नहीं कर रही हूँ क्योंकि हेमिंग करने से एक फिनिश लुक आ जाता है और इस तरह से हम सो यहाँ पर हमारी ऑलमोस्ट इनर वेयर जो है वो बन के पूरी तरीके से हो गई है तैयार। और अगर आप इसके एंड्स पे भी हेमिंग करना चाहते थे तो आप कर सकते हैं क्योंकि ये इनर वेयर है, सो इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। सो मैंने इसके साइड्स पे जो है वो स्टिचिंग कर दी है और अगर आप चाहें तो आप हेमिंग भी कर सकते हैं। सो ये है हमारी फाइनल इनर वेयर का लुक। आप देख सकते हैं इसके आर्म होल पर भी हमने हेमिंग कर दी है, इसकी नेक लाइन को भी हमने फिनिश कर दिया है और इसके एजेस भी आप देख सकते हैं पूरी तरीके से जो है बहुत अच्छे से फिनिश और फाइन है। और ये क्योंकि इनर वियर था सो इसीलिए मैंने आपको समझाया। और कोई भी जब भी हम कोई कोर्स सीखते हैं तो सबसे पहले हमें इनर वियर बनाना ही सिखाया जाता है। सो आई होप आज की ये क्लास आप सभी के लिए हेल्पफुल रही हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल हिट करना ना भूलें। कोई भी क्वेश्चन कोई डाउट हो तो INSTAGRAM पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। INSTAGRAM की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी और आपको स्क्रीन पर भी मिल जाएगी। सो, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all, thanks for watching.